प्रिय विद्यार्तियों, मैं अंचना वर्मा, सहायक आचारे, समाज शास्र विभाग, बाबु शोभाराम, राज्किय कला महा विद्याले में कारे रथ हूँ। आज मैं आपको B.A. 3rd year का 2nd paper उप समाज शास्रों का परिजय के अंतरगत नगर और उसके प्रकार परचर्चा करूंगे। नगर, नगर की परिभाशाएं अनेक हैं, लेकिन उनमें अनेक भिन्नताएं हैं। नगर की परिभाशा के आधार निम्नलिकित हैं। नगर की परिभाशित करने का सबसे सरलतम आधार संख्यात्मक हैं। क्रॉस ने 1846 में उस बस्ति को नगर भोशित किया, जिसकी नियुनतम जनसंख्या 2000 है। यूरप के अन्य देशों ने भी इस परिभाशा का अनुकरन किया, लेकिन इसे सारो भाविक रुप से स्विकार नहीं किया गया है। नमबर दो, जनसंख्या के घनतों का आधार। जनसंख्या के घनत्व के आधार पर नगर को परिभाशित करने का प्रियास किया गया है, लेकिन नगर के लिए कोई भी नियुनतम जनसंख्या का घनत्व निशित नहीं किया जा सका। वाल्टर एफ बिलकॉक्स ने निमने जनसंख्या के घनत्व का सुझाव रखा, 100 से कम प्रती वर्क मिल घनत्व वाला बस्ति, 100 से 1000 वाला ग्राम और 1000 से अधिक घनत्व वाला नगर, लेकिन ये जनसंख्या के घनत्व की माप सर्व माने सिध नहीं हुए, बस्ती नगर होते ह इन परिभाशा की कसवाटी पर खरी सिद्ध नहीं हुई है। यह हम आप सब पर समान रुप से व्यभारिक नहीं पाई गई। वो सबी स्थान जो निमने लक्षनों को पूर्ण करते हैं नगर कहलाते हैं। विलकॉक्स ने घनत्व के साथ व्यवसाय के आधार को जोड़का नगर की परिभाशा दी हैं। उनके अनुसार ग्राम वहा है जिसका व्यवसाय मात्र क्रशी हैं। नगर वहा है जिसमें व्यवारिक रूप से कोई क्रशी कारे नहीं है। नबर पांच बाजार का आधार। संसार के कुछ भागों में मानोबस्तियां कुछ विशेश प्रकार की हैं। आर्टीजन गाउं जहां पर निवासी किसी क्राफ्ट में व्यस्त होते हैं। इसी प्रकार से मशली पालन एक विशेश पकार का भोजन संकलन का व्यवसाय करते हैं। वही कुछ मशली का व्यवारिक करते हैं। माक्स ने नगर को समाज के उत्पादन के तरीकों के आधार पर वर्गी गत करने का प्रियास किया है। कई देशों में नगर को कानून की परिभाशा में परिभाशित किया गया है, एक स्थान को कानूनन नगर घोशित कर दिया जाता है, भारत में राज्य सरकार का ये उत्तरदाई तो है कि वो एक बस्ति को नगर पली का घोशित कर सकती है, या एक कस्पा, ऐसे कस्पे कानूनन क पस्वे कहलाते हैं कारे विधी तो पूर्ण सबस्ट है लेकिन पहचान के आधार राजियों में समानता नहीं है समाज शास्रिय परिभाशा नगर वहस्तान है जो इतना बड़ा हो गया है कि जिसमें लोग एक दूसरे को नहीं जानते हैं नमबर आठ बहुकार की आधार किसी एक आधार के अनुसार नगर की संतोष चनक परिभाशा देने में सफलता नहीं मिली हैं इसलिए कुछ विद्वानों ने कुछ कारुकों के योग या बहुकारुकों के आधार पर नगर को परिभाशित करने का प्रयास किया है ऐसे उलेखनी ये समाज शास्री सोरोकिन और जिमर्मेन और मुन्रो और सोमबार्ट आदी है मुन्रो के अनुसार एक नगर पूर्ण समाज है जिसका भोगलिक आधार विशेश रुपसे जनसंक्या के आकार के अनुसार दबाव में है अर्था जनसंक्या का घना तो अधिक है इनकी परिभाशा इसलिए अपूर्ण है क्योंकि इन्होंने परिभाशा में यस्वर्ष्ट नहीं किया कि कब गाउं नगर में परिवर्थत हो जाता है लुईस वर्थ के अनुसार समाज शास्टिये दिश्टिकोंच से एक नगर की परिभाशा सामाजिक भिन्नता वाले व्यक्तियों के बड़े घने बसे एवं स्थाई निवास के रूप में की जा सकती है उपरिक्त परिभाशाओं के आधार पर ये निशकष निकाला जा सकता है कि नगर का अर्थ जनसंक्या के अधिक्ता श्रम विभाजन और विशेशी करण अपचारिक एवं दृत्तिक संबन नियंतर्ण के अपचारिक साधुनों का प्राधानि और लोगों का गैर करशी कार विभाष्टी जनकर्णा प्रतिवेदन के अनुसार इसके अत्रिक्ते जिस समाझ की जनसंक्या पांच हजार से अधिक हो तथा जनसंख्या का घनतों 400 व्यक्तियों से अधिक हो तो उसे कस्वा या नगर कहा जाता है नगर की विशेष्टाएं नगर की निमनलिखित विशेष्टाएं है नमबर एक है जनांकी की विशेष्टाएं जनांके की विशेष्टा इन निम्ननिकित हैं नमबर एक जनसंख्या का आधिक किया है नगरों की प्रमुक विशेष्टा जनसंख्या का आधिक किया है जनसंख्या आधिक किया के साथ साथ जनसंख्या घना तो भी अधिक पाया जाता है अनेक नगरों में जनसंक्या घना तो 150,000 व्यक्ति प्रती वर्ग मिल्च से भी अधिक है भारत में एक लाख या इससे अधिक जनसंक्या वाले सान को नगर कहा गया इससे भी अधिक जनसंक्या वाले सान महा नगर कहलाते हैं दिल्ली, मुंबई, कलकत्ता, मतरास आदी इसी श्रिणी में आते हैं यहाँ पर आवास, गरीबी, बेरोज़कारी, अपराद, प्रशासन, आदी समस्याओं के रूप में जश्टिकोचर होते हैं नमबर दो, जनसंक्या की विशम रूपता, नगरों में जनसंक्या का आधिक के आधिक होता है और यह जनसंक्या विशम रूप भी होती हैं अनिक मतों और धर्मों के अनुयाई, विभिन संप्रदाय, वर्ग, जाती, प्रजाती, भाशा एं प्रांतों के लोग निवास करते हैं उनके अनिक प्रकार के व्यवसाय, रुचिया, मनुवरतिया होती हैं वेश, कुशा, परंपरा, रहन सें, जीवन स्तर, संस्कती एवं सामाजिक मुल्यादी में विशम रूपता होती हैं नंबर तीन स्वास्त वा मनुवरतिया केंद्र नगरों में व्यक्ति को स्वास्त से समंदि सवी सिर्धाय उपलब्द होती हैं यहां हर प्रकार के रोकों का नितान वची किसा के लिए उच्च सरी अस्पताल होते हैं यह अस्पताल भी विशेशी करत होते हैं यहां पर सिनेमा हॉल, नत्य संगीत कला, केंद्र, टेलीविजन, रेडियो, नाट्टे शलाय आधी अनेक मनुवरतिया के साधन सुलब होते हैं ताजा हवा व स्वास्ते प्रद वातावरण के लिए उत्यान बाग पगीचे होते हैं नंबर दो आर्थिक विशेश्टाएं, नगरे समुदायों में निम्न आर्थिक विशेश्टाएं विदमान होती हैं नंबर एक आर्थिक वी सामान्यता, नगरों में विभिन आर्थिक वर्गों के लोग रहते हैं एक और साथन संपन पुझी पती वर्ग और दूसरी और गरीब मस्दूर वर्ग के लोग निवास करते हैं नमबर दो आर्थी गतिविदियों के केंदर नगरों में अनिक प्रकर के व्यवसाय पाये जाते हैं जैसे कि सेमेंट, इट, लकड़ी, कोईला, दियसलाई, बारूत, कागस, कपड़ा, चमड़ा, ओन, प्लास्टिक, प्रसादन, सामगरी, आदी इससे व्यवसायां में बाहूलेता होती हैं नमबर तीन, श्रम, विभाजन, एवं विशेशी करण चुकि नगर अनिक आर्थिक क्रियाओं के केंद्र होते हैं इसलिए वहाँ विशेशी करण भी अधिक होता हैं यहाँ व्यक्ति व्यविद व्यवसायों में लगे रहते हैं साथ ही वेकार्य विशेश के विशेश अग्या भी होते हैं नमबर तीन सामाजिक विशेश्टा हैं नगरे समधायों की सामाजिक विशेश्टा हैं निम्न लिखेता हैं नमबर एक दृत्यक संभंदों की प्रधानता पाई जाती हैं आपे सामाजिक गतिशीलता पाई जाती हैं हिद प्रधान सहन्शीलता होती हैं प्रदर्शन कारी व्यवार पाया जाता है, स्थानिय पार्थक्य होता है, अनेक सामाजिक समस्याएं जैसे ग्रश्टाचार, वर्ग, संगर्ष, बाल अपराद, अपराद, गरीभी, वेरोस्कारी, वेश्या व्रत्ती, मत्यपान, कोपोशन, प्रदूशन, आदी समस्याएं गरश्टी कोचर होती है, नमबर चार सांस्कतिक विशेष्टाएं, नगरे समुदायों की निमनलिखित सांस्कतिक विशेष्टाएं हैं, नमबर एक सभ्यता के वहक हैं, नमबर दो सिक्षा और संस्कतिक के केंद्र हैं, नमबर तीन फैशन, नमबर पांच राजनितिक वि नगरे समुदायों के कुछ अने विशेष्टाएं हैं जैसे परीवन वा संचार, तार्की कभी व्रती तता सुरक्षा जो इस प्रकार से हैं। नमबर दो व्यापार और वानीजे के केंद्र इस नगर के प्रकार में वो नगर आते हैं जिन में प्रमुक कारे व्यापार और वानीजे का होता है। नमबर पांच धार्मिक और सांस्क्रतिक केंद्र भारत में अनिक धार्मिक केंद्र ऐसे हैं। जो अपने धार्मिक महतों के कारण नगर और महानगर में विक्सित हो गए। महा के लोकों की आये के सादन आने वाले तीरती आत्री हैं। भारत में काशी, प्रियाग, बोदगया, रामेशुरम, जगनातपुरी, अमरत्स, तेरुपती, अजमेग, पुषकर, आदे, धार्मिक महतों के कारण नगरों के रुपनें देखे जा सकते हैं। नमबर छे, बहुशाखिय, आधार। नमबर दो, कामिल्ला, रेसिय, नगरों का वर्गेकरन। रोसिया ने नगरों का वर्गेकरन उनकी रचना और सापना के आधार पर किया हैं। उनके अंसार नगर के निम्न दो प्रमुक प्रकार हैं, प्राकरतिक नगर और निर्मित नगर। नमबर तीन नगरों का काल क्रमिक वर्गी करन भारत की नगरों का कालों के आधार पर निमनी तीन कालों में वर्गी करत किया जा सकता है प्राजी नगर, मतेकाली नगर, आधुनी नगर नमबर तीन जनकर्णा अनुसार नगरों का वर्गी करन भारतिय जनकर्णा प्रतिवेतन के अनुसर कस्वों और नगरों का वर्गे करन जनसंक्या के अनुसर चे प्रकारों में बाटा गया है नगरों के प्रकारों का उत्वाव और विकास एतियासिक अधियन के जश्टिकों से नगरों के प्रमुक नेम्न पांच फ्रकार निशित किये गये हैं नमबर एक है प्रतम नगर नगरों के उत्पाव विकास के लिए कुछ प्रारंबिक पूर्व वास्ताओं का विकास होना आवशक हैं क्रेशी के उत्पादन और खाते पधार्द की बहुल लेता दोनों आवशक हैं, तभी नगर की बहुल जनसंक्या के लिए खाते पधार्द की व्यवस्ता संभव हो पाती हैं, अधिक्ता बड़े नगरों का उत्भा और विकास व्यापारी मार्ग पर हुआ था, ममफोड के अंसा प्रथम नगरिये बस्तिया नदी के किनारे विक्सित हुई थी, इस अवस्ता के अधिक्तर नगरों की सुरक्षा के लिए चारों और परकोटे थे, इन नगरों की जनसंक्या को धर्म एक्ता में बांद कर नगरे समाज का रूप प्रदान करता था, नमबर दो, वास्तविक नगर, क्लासिकी नगर सही अर्थों में संसार के वास्तविक नगर थे, जैसे युनान, युनान नगर का उधवाव अंधकार युग में हुआ था, नमब़ तीन व्यापारी नगर व्यापारी नगरों के विकास की कारण योरोप के सामांत समाजों का नगरें समाजों में रूपांतरन हुआ था नमब चार पादियोकिकी नगर संपूर संसार में और वस्तों को सस्था करने और लाभुमे प्रत्ष के लिए प्रयास की नमबर पांच उत्तर ओध्योकिक नगर अर्थात वर्थमान के संधर में भविश्य में नगर कैसे होंगे कि कल्पना करता है आज इंटरनेट, मुबाइल, फोन तता अन्य संचार के कारण आवशक नहीं की उत्योकों के संचारन और नियंतरन के लिए कारण उनके साथ सेत हों कॉल सेंटर ने इस प्रशासनिक व्यवस्ता को संधर की किसी भी सान पर सेत करना संभव बना दिये है अधिकारियों को भहतिक या शारेरिक उपस्तिती आवशक नहीं है लोग संसार के किसी भी स्थान पर रहकर कारे कर सकते हैं नगरों के उपरिक्त वर्णित प्रकारों के प्रारूप के आधा पर नगरों के प्रकारों का कोई एक वर्धी करण का प्रकार निशित नहीं किया जा सकता नगर धार्मिक, सांस्कृतिक, प्यवसाई, मनुरंचनात्वक या कोई और विशिष्ट एक ही नगर को ही हो सकती हैं नगर के कारे लोगों के आवशक्ताउं समय और स्थान के कारण परिवर्तित होती रहती अता यह का जा सकता हैं कि भविशिमे नगरों के प्रकारों का कोई एक प्रारूख, शुद्ध, सतीक और सरोमान्य निशित नहीं किया जा सकता है धन्यवाद